हम लोगों ने जो पनियर का प्रोग्राम लॉंच किया है जो टूटली फ्री ओप कॉस्ट है इसका एडविशन फॉर्म आगे है जो लोग इंट्रस्टेड है जो इसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं बोलो कि इस एडविशन फॉर्म को फिल कर सकते हैं तो आज मैं इसी को कबर करने जा रहा हूं कि हैं कि आपको कैसे अट्विशन फॉर्म को करना उसका क्या बरॉसेस यह को प्रोग्राम पर चांटाये पर चैनल पर देख सकते हैं इस पर एक वीडियो पढ़ी हुरी है जिसमें मैंने वरे अंो इसारे नीप में मिल जाएगा आप यहां पर देखिए comment box में जो second वाला link है इस पर click करके आप डिरेक्ट वीडियो देख सकते हैं ओके चलिए हम लोग अपने topic पर आते हैं कि आपको एड़िसन फॉर्म क्या से फिल करना है अगर आप लोगी वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो आपको comment box में जाएंगे तो आपको बहाँ पर इसका link मिल जाएगा एक method बहुत ही simple है और दूसरा method है जिसमें आपको कुछ problem आते हैं वह कैसे solve होगी वह भी मैं आज जिसमें cover करूंगा तो यहाँ पर एक आपको क्या problem हारी है यहाँ पर direct आप लोग जीमेल डाल लें और next कर रहे हैं तो यहाँ पर error बदा रहे होगे तो क्यूंकि आपने create करना होता है आपको passport create करना होता है ID डालने होती है आपका नाम पुछता है तो बैसे होता है लेकिन मैं आपको simple method बताता हूं जिसमें आपको कोई भी login करने की ज़रूद नहीं है तो इसके लिए आपको देखिए ऊपर three dots दिख रहे हैं यहाँ पर आपको click करना है जैसे आ मैं भी chrome browser पर आ गया हूं इस chrome browser पर आ करके इसको paste कर देना है ओके मैं आप पर इसे paste कर देता हूं जैसे आप इसे paste करके next करेंगे या फिर search पर okay करेंगे तो यह देखिए form खुल जाएगा कोगी इस देखिए आप आपको कोई भी login नहीं पूछा ID कुस नहीं पूछा create करने कोई भी ज़रूद तेने direct form आपको खुल गया और इसमें basic information है आपको डाल ली है और यहाँ पर डालने के बाद आपको next कर देना है submit कर देना है आपका form fill up हो जाएगा okay मैं आपको यहाँ पर इक form fill करके दिखा देता हूं यहाँ पर आपको नाम देना है नीचे आपको अपने फादर का नाम देना है फिर इसके नीचे आप आएंगे यहाँ पर आपको data word डालने है यहाँ पर आपको year choose करने में प्रॉब्ल कर लीजिए फिर next आए इसमें आप date और जो भी मन्त है उसे select करें और फिर set पर click कर दीजिए आपकी जो data पर फिल हो जाएगी इसके बाद आपको अपनी hobby देना है जैसे कि मैं यहाँ पर book reading डाल देता हूं आपकी जो भी हो को यहाँ पर डाल दीजिए फिर देखिए ब्ताइब को ऐपनी qualification देनी फिर आपको अपनी qualification देनी है तो कि कि आपको किस paper में इंट्रेस्ट या यहां पर आई जो भी चूष का है वो यहां पर डाल दीजे हैं फिर आप ऐस क्यूं बनना साथ हैं यहां पर हिंदी में में पिलिख सकते हैं ज़रूरी नहीं कि आप यहां पर इंग्लिस में ही आंसर दें अगर आप हिंदी में comfortable हैं तो हिंदी में बताइए कि आप क्यों आईस बना चाहते हैं और यह वाला question जरूर बताइए दोस्तों फिर आपको address देना है फिर नीचे आपको phone number डालना है आप phone number डालने के बाद नीचे आपको Gmail ID डालने के बाद आपको एक photo upload करना होगा यहां पर आप एड फाइल फर क्लिक करके कोई भी photo upload कर सकते हैं जैसे कि मैं एक example के लिए अपना photo upload कर देता हूँ आप इसमें photo upload करने के बाद कुछ second का बीट करिए यहां पर यह इस तरह से upload करके हो जाएगी होगे अब आपका जो form है वो complete हो चुका है अगर यहां पर मैंने एक वीडियो दी है अगर आप इसे देखना जानते हैं तो आप देख सकते हैं इसमें पूरी information दीगी है फिर यहां पर आपको submit का button देख रहा है यहां पर आपको क्लिक करना है फिर आपको successfully आपको जो form है वो fill हो जाएगा लेकिन अगर आप में कोई भी mistake हो गई यह से fill करते बगत तो आप इसे edit भी कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो आप इसे like करिए और आप इसे अपने दोस्तों में share करिए इस प्रोग्राम से ज्यादा ज्यादा लोगों को जोड़ने की कोशिश कीजिए जिससे आपको भी एक ऐसा group मिल पाएगा जहां पर आप discussion कर पाएंगे और साथ में मेरा मोटिवेशन बना रहेगा अगर साथ साथ लोग होंगे तो मैं भी आपके लिए अच्छा साथ अच्छा content लाता रहूंगा फिर हम लोग मिलते हैं छे अगस्त को नई और जाने strategy के साथ बहां से हम लोग अपनी नई जाने start करेंगे और तब तक के लिए अपना अपने घर लोगों का आसपास के लोगों का ध्यान रखिए लॉक्डाउन दोस्तों खुल चुके हैं फिर भी सब जरूरत हो तब ही घर से बाहर ली के लिए चलिए हम लोग अपनी वीडियो हम पर ही फिनिस करते हैं ओके